असलाम लेकॉम मेरा नाम स्वेल अबतर है आज हम खेल गहाएं इतर दभई में किर्केट दोनों बलोच के टीम हैं बलोच वन बलोच टू खेलने वाली बलोच वन है और जो फिल्डिंग कर लिए वह बलोच टू है आज पहले ओवर की पहली शिरुवात होने वाली है अभी मै साजिद बैटिंग के लिए हैं देखते हैं यह ओवर कैसे जाता है इनका लगता है पीच बैटिंग की लग रही है मुझे आज पैली बॉल पहला ओवर वाटा गेम स्टॉर्ट वेरी गुड़ केंड रॉप हो गया हमां साजिद की अच्छी किसमती के बार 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 बाच दूसरी बॉल का ताम शिरू ओ वाइड बॉल आगी दूसरी बॉल वाइड बॉल यह भी वाइड हो गई रांज हो गए तीन वाइड गूड लेंथ बॉल बॉलर कोंफिडेंस में है बॉलर लेंग लेंड बॉल रख रहे है और बेस्ट मैन के लिए थोड़ा प्राब्लम हो रहे है वाइड बॉलिंग वाइट ने ज्याद दे रहे हैं इनकी दो बॉल अंदर डालता है दो बार डालता है तो बोलर प्रेशर में लगता है बेस्ट मैं ऐसे लग रहे है कि कॉंफिडेंस में ठेह रहे है वेरी गूट सेक्स हमासाजन ने सिक्स लगा दिया और वेरी गूट सिक्स बीग सिक्स नब्बे मीटर का सिक्स लगा के अपने टीम के लिए छे रंज का इसाफा कर दिया ओर वाइट आ गई सगोर बढ़ता जा रहा है अभी ओवर की चार बली हुई है पहले ओवर की ओर भी वाइट आ गई लगता है बॉलिंग ये करते नहीं है इसको पहला वर दे दिया है और ये प्रेशर में जा हुआ है अगे क्या होता है और वाइट वाइट है दारे प आ रहा है क्या रहा है जैसे तो मैंच ये मुश्किल में डाल रहे इपने आपको वेरी गुड बॉल बहुत स्पीड की बॉल थी 145 के उबर स्पीड डाली अशना है और बेस्ट मैन को नजर भी नहीं है और गेंड कीपर के पास गिरें वेस्ट मैंने हिट लगाने की कोशिश की परना काम हुए और बॉल स्लो आगी और उसके पाट पे लग गई और बॉल भीट हो गई वेस्ट मैंने अच्छी कोशिश की लेकिन सिंगल आया और ओवर क्लास हो गया दूसरे ओवर का खेल शूरू होएगा अब देखते हैं क्या होता है दूसरे ओवर में पहले वर क्या अच्छी एवरेज निगली न्यू बोलर रहा है लगता है श्वेबकतर की तरह यह बहुत पीछे भाग कर आ रहा है वह बोलिंग लगता है यह बोलिंग कमाल की करेगा आगे भी क्योंकि इसके एक्षिन से लग रहा है कि यह बो स्पीड डालने वाला बोल है और देखते हैं क्या होता है यह आया है महमा दिमरान पहली बॉल खेलेगा देखते हैं क्या बनता है इसक काता खोल सकेंगे या अपना नहीं को सकेंगे अमा दिम्रान पहली बोल देखते हैं क्या होता है वायरी गड़्वामा दिम्रान वाटब ब्यूटी शेक्स बिग शेक्स 100 किलो में 100 मीटर का 6 लगाया है और अपनी टीम के लिए 6 रांज का इजाफा किया वहरी गड़्वामा अमा दिम्रान बैटिंग वेरी गुड़ अन्बलीवल बैटिंग अन्बलीवल सिक्स और दूसरी बाद दूसरी बाल आ रही है देखते हैं क्या होता है वारास गुड़्ट फो ओ नहीं फोर नहीं वा फिल्डिंग अच्छी हुए है और उसने रोग लिया है और एक रांज सब्सक्राइब को बाल समझ में भी नहीं आई और ऐसी बल्ला घुमा दिया बाल विक्टों से बार बार बची बाल बीट हो गई बोलिंग अच्छी और यह इस टाइम देखते हैं क्या होता है वाइड बाल बोलर की यह बात तो है वह पीच्छे से भाग कर बाल करते हैं ले है लेए लो जो मूझे लेए लक्त एste के अब लुए मनें बाल बीट हो गई बोलर ने अचेल लेन ने बाल डॉला और बैस्ट मेंन कीजोज हो गया नहीं खेल पाया और बाल बीट हो गई ओ वाइड बॉर्ड लगता है इनको भी सीखना चाहिए वाइटों पर वाइट ही डाल रहे हैं नुझे नहीं लगता कि यह जो पॉलिंग हो रही है एक और में छेचे वाइट है यार एक क्या बॉलिंग है यार थोड़ा सीखना चाहिए उनको फ्रस्टी करने चाहिए बाद म बीदान भी आना चाहिए वह वैरी गूड शॉट देखते हैं कितने रांज बनते हैं वह वैरी गूड फिल्डिंग उन्हाने रोक लिया है और गुट गुट थ्रो दो रांज हैं इस बॉल पे देखते हैं आगे क्या करता है हमाँ साजीद यह शिदावाद है माद आया है बॉड बॉलिंग वाओ लेक्स लिंग ओफ लिंग दोनों कर रहे हैं लगता है यह स्पिन बॉलर भारी बढ़ेगा हमारी टीम पर मॉमा दिम्रान बैटिंग के लिए हैं देखते हैं क्या करते हैं अभी वह वैरी गुड मुझे लगता है यह हम पैर को एक वार्डिंग देनी चाहिए नो बॉल के लिए मॉमा साजिद हैं देखते हैं स्पिन को कैसे खेलते हैं यह वह मॉमा साजिद उड़ हो गए और पहली विकट गिर गई है हमारी देखते हैं अभी कौन बैस्टमेन आ रहा है वाट आ ब्यूटिफुल बोलिंग लैन लैन में बोल डाल रहा है और विकट हासल कर गया आप ब राइट हैंड बले बाज है और वोलिंग तो अच्छी है इनकी स्पिनर की लगता है यह टीम के लिए बारी पढ़ेंगे और इस बाल पर स्विंग वाल आई है राक नौाज का बला लगता है देखते हैं चलता है यह नहीं चलता लेकिन महमा दिमिरान अच्छा खेल रहा है लेकिन वाइट आई चार बॉलिंग हो गए और पांची बाल का रहा है वह बाल बीट हो गया स्पिनर बॉलिंग अच्छी किरा रहा है इनको खिलने का मौका नहीं मिलना लास्ट बाल है वाइट बॉल थर्टी वन स्कोर है और तीरा वर जारी है लास्ट बॉल है लिए वहरी गूट शिक्स वेरी गूट सिक्स अपने टीम को इजाफे पर इजाफे दे रहे हैं रंजनों का लगता है आज महमद इम्रान को फिड़ांस में और अपने टीम के लिए एक बड़ा सकोर खड़ा करेंगे मैं अब बोले रहे हैं मुझे लगता स्पिंडड बोलिंग क्राएंगे ये मीडियूम फर्स्वास्थ लगता है लगता है अधियूर करेंगे कैसी बोलिंग करता है टीम के लिए लिए आघ्लात से फौकिया अला, अला वैए पैरी बाल की कर्राइड है ये फास्ट मीडेर बल्ल रहा है, वारी गोड बॉलिंग, स्लो बाल डाला और बेस्ट मेंड उद्थ हो गया, खेलने में नाकाम, इस्था बाल भी, दूस्री बाल वीडो कर्च गें, बोलिंग स्लो बाल रहा है, वो बॉल एपना स अब देखते हैं क्या होता है ओ तीसी बाल भी बीट होगी वेरी गुट बोलिंग लगता है ये अपनी टीम को मैं जिदाएगा जैसे बोलिंग कर रहा है अबर की चोथी बाल देखते हैं कि आदा तीम बाली बीट कर चुका है वेरी गुट वेरी गुट शीक्स वेरी गुट शीक्स अपनुवाज ने शीक्स लगा दिया और रंज में इंजाफ हो गया कि यहां को बीट किया और चौथी बेश सीक्स लगाया और अब यह ओर भी मुझे लगता है दो बाली पढ़िया है देखते हैं क्या होता है सिक्स लगता है पॉर होता है या या रंज ये बीट वेरी गुट लगता है फिल्टर नीचा है लेकिन फॉर वेरी गुट एक और चुका लगा दिया दस रंज आ गई सवर में पांच बालों मैं लास्ट बाला इस ओवर की वेरी गुट अकनुवाज तीन बालों में बारा रंस दिये अपनी टीम को हमाद इमरान अपना रहा है अभी तक पीट पे मजूद है है लगता है महमैन इमरान इस ओवर में कुछ खास करनेवाले हैं ते कि और महमै दिमरान के पैट से 6 फोर नहीं लगा लेकिन आप देखते हैं क्या करता है महमाद आ है लगाने की कोशिश तो की लेकिन की मिसिंग की वज़ा से डबल रांज आ गया वेरी गॉड मुद्धिम को इस्ताने के लिए मैंने तो करें लेकिन देखते हैं क्या होता है हुआ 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 है ओ हुआ है ओ हमादी पराव चूप गया लेकिन वोलिंग अच्छे असाब से बहुत डाल रहे हैं एक बॉल तेज एक बॉल स्लो तो प्रेस्ट मेंद कंफ्यूज हो रहे हैं हमारे देखते हैं क्या होता है तीसरी बाल है ओबर की वेरी गूड शार्ट लेकिन फिल्डर मजूद है वहां एक ही रांज आएगा चौर बॉली हो गया है फिस्टी टू रांज हो गया है पांच वावर का खेल है और हक नौज आए हुआ हुआ अग्रिस पे तो रखता है स्लोप बाल डाल रहे है लेकिन बेस्ट में नहीं समझ रहे है कि वह क्या बोलिंग स्लोप कर रहे है तो हमें देख कर खेलना चाहिए लेकिन आगे बाढ़कर खेल गया है अपनी टीम को लिए स्कोर का मसला कड़ा करेंगे यह वाले वारी गॉट शेक्स राकनवाद ने हो गया है इसके बाद देखते हैं कोन आता है हमादी इरफान है मुहमेद इरफान आया है देखते हैं इरफान पहली बाल खेल रहे हैं देखते हैं क्या करते हैं अपनी टीम के लिए वाइड बाल आगी हमाद इफ्रान पिछले मैचों में बहुत अच्छी परफॉमेंस दि यह यह आए यह जो निगा अगा आपने टीम के लिए रंजों में बारिश लगाना शुरू कार दिया है तो यह जों को लगता है पास्तन टीम में जाना चाहिए जैसे जिस्तना से बैडिंग करते हो ना वाइट बॉल आगी मेरफान को लगता है टीम में जाना चाहिए क्योंकि जिसने बैटिंग करते ना जब इसका बल्ला खुलता है ना तब कोई भी गेंड बाज जो भी होता है वो टिक नहीं पाता है इसके आगे कि जब यह बल्ला अपना चलाते है ना फिर चक्का चोगा चक इस नीचे आपको नहीं मिलेगा इसकी बैटिंग के लिए तो देखते हैं क्या करता है वेरी गूड सिंगहाल ममा दिर्फान दबले डबले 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 लिए जिंगहाल लेके खुद स्टार्ट करेंगे अगला ओवर ओवर हो गया पांच ओवर हो गया है सकता रंज हो ग रहे हैं कि इसको स्टेटियू में प्लास्टिक कराई जाए यह इसे बैस्ट में बन सके पाकिस्तान की त्रीमें जा सके देखते हैं क्या करता है महमद रिफाहन प्लाडी बाल बीट हो गी लास्ट वर की वह वैरी गोड़ शॉट लेकिन इस फिल्डिंग की होने के वज़ा से फॉर हो गया महमद रिफाहन ने चोकर लगा जाए दूसरी बाल पर महमद रिफाहन हो वाइड बॉल वाइड बॉल यह देखता है डबल हैंगे रन आउट हो गया अब पर आपने टेव कराए हो अब आपने टेव कराए हो अब कर चार्ट लोग ना आपने तो शीक्स वेरी गूड शेक्स अच्छी टैमिंगे साथ स्टेड के ओपर शीक्स लगा आइस ने इतना इतना इस तॉस्ट ने तॉस होकर बोल आगे डाला बोलर ने और बेस्ट में आराम से टेमिंग साथ सीक्स लगाकर अपने टेम को च्छे रंज और ज्यादा करा दिये वाइड बॉल वाइड बॉल आई पैर को बोल रहा है वाइड तो नहीं है लेकिन पैर ने बोला वाइड है आप एक्शन में बीजी थे नीचे आपका सीरता तो आप नहीं दे सब्सक्राइड वाइड है वेल, वेल, बोल, बोल, बोल लो, बोल,ाइड नहीं घा. तो यह पूरी टीम में विल्यार बन जाता है, देखते हैं इस बार क्या करता है, वेरी गूड, सिंगाल, ओ, फोर लगा दिया, दो सेक्स, दो फोर के साथ, इसमें अपनी टीम को, 86 का टार्गेट दिया, और 6 ओवर का मैच था, 86 का विन, और बलोच वन टीम, 86 का टार्गेट है, देखते हैं, क्या होता है, यार, बाल पर ने लेगे, पहा रखेंगे, इसलिए मैच से लाखरी,